जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं बोरोडाईन हुनसडिकर या hunsdiecker अभिक्रिया। haloalkeन बच्चों एक अध्याय है आपका, ट्वेल्थ क्लास में आता है, बारहवीं क्लास में आता है। तो बारहवीं क्लास में जो आपका haloalkeन या एल्काइल हैलाइड है, वहाँ पर ये नाम अभिक्रिया या नेम रिएक्शन पढ़ी जाती है। तो आइए फिर जानते हैं थोड़ा सा बोरोडाईन हुनसडिकर अभिक्रिया के बारे में। 1861 में अलेक्जेंडर बोरोडिन ने इस अभिक्रिया की खोज की थी। बाद में जर्मन वैज्ञानिक हैंज hunsdiecker ने इसमें संशोधन किया। बच्चों अलेक्जेंडर बोरोडिन नाम का एक वैज्ञानिक हुआ था जिसने 1861 में सबसे पहले इस अभिक्रिया के द्वारा ब्रोमोमीथेन या आपका मिथाइल ब्रोमाइड बनाया था। तब ये अभिक्रिया बोरोडिन अभिक्रिया के नाम से विख्यात हुई। बाद में कुछ समय के बाद एक जर्मन वैज्ञानिक हुए हैंस hunsdiecker, उन्होंने इस बोरोडिन अभिक्रिया में संशोधन किया ताकि इस अभिक्रिया की उपयोगिता बढ़ सके। तो उनके सम्मान में इस अभिक्रिया का पूरा नाम कहलाया बोरोडाईन हुनसडिकर। आपको स्पष्ट है कि यहाँ पे पहले जिसने आविष्कार किया वो बोरोडिन नाम आया और बाद में जिसने अभिक्रिया को संशोधित किया, उपयोगी बनाया हमारे hunsdiecker, उनके नाम को भी जोड़ दिया और अभिक्रिया कहलाई बोरोडाईन हुनसडिकर। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। hunsdiecker अभिक्रिया का उपयोग एक कार्बन परमाणु कम वाले एल्किल हैलाइड के निर्माण में होता है। इस अभिक्रिया की ये खास बात भी बच्चों आपको ध्यान रखना है कि hunsdiecker अभिक्रिया में जो भी आपका haloalkeन या एल्किल हैलाइड बनेगा उसमें आपके अभिकारक से एक कार्बन परमाणु कम होगा। ये मैं आपको उदाहरण में स्पष्ट करूंगा। इस अभिक्रिया में कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण को क्लोरीन या ब्रोमीन के साथ अभिकृत कराकर एल्किल हैलाइड का निर्माण किया जाता है। बच्चों ध्यान रखिएगा, hunsdiecker अभिक्रिया में हम लोग लेते हैं सिल्वर लवण। किसका सिल्वर लवण? कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण को या तो क्लोरीन के साथ या ब्रोमीन अभिकर्मक के साथ में अभिकृत कराया जाता है, दोनों की अभिक्रिया कराई जाती है, जिससे बनाया जाता है एल्किल हैलाइड या haloalkeन. आइए जानते हैं इसको उदाहरण के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो अभिक्रियाएं दिखाई दे रही हैं। पहला आप देख रहे हैं R C O O A G, बच्चों यही है हमारा सिल्वर लवण कार्बोक्सिलिक अम्ल का, और इसका अभिक्रिया ब्रोमीन से कराया है। सी सी एल फोर यहाँ पे विलायक है, इन दोनों को घोलने के काम आता है, यहाँ पे माध्यम देता है, माध्यम प्रदान करता है। इन दोनों के मिश्रण को या तो आप सीधे गर्म कर लीजिए या फिर सूर्य के प्रकाश में, एच न्यू मीन सूर्य के प्रकाश में रख दीजिए तो भी अभिक्रिया चली जाती है, हो जाती है।
अभिक्रिया में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा बना है ब्रोमो एल्केन या एल्काइल ब्रोमाइड, CO2 gas बाहर निकल जाती है और दूसरा बनता है हमारा AgBr गौण उत्पाद। अब इस यहाँ पर हमने स्पष्ट किया है कि भाई कार्बोक्सिलिक अम्ल कौन सा हो सकता है, तो देखिए C S three C O O H जो होता है आपका एसिटिक अम्ल होता है। एसिटिक अम्ल का आपने क्या लिया हुआ है, सिल्वर लवण, स्पष्ट है आपको। और यहाँ पे आप इसको सिल्वर एसीटेट भी बोल सकते हैं लवण को। इसका अभिक्रिया आपने क्लोरीन के साथ में कराया है। इसको आप मिश्रण को गर्म कर रहे हैं, सी सी एल फोर यहाँ पे विलायक है और ये बन गया है आपका क्लोरोएल्केन या मिथाइल क्लोराइड। क्लियर है आपको, CO2 gas और AgCl यहाँ पे गौण उत्पाद है। ध्यान रखिएगा यहाँ पे Cl2 और Br2 ये दोनों ही प्रयोग कर सकते हैं, इसके अलावा कोई और हैलोजन प्रयोग नहीं कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं नोट के बारे में। बच्चों hunsdiecker जो हमारी अभिक्रिया है इसके बारे में कुछ मुख्य तथ्य हैं जिनका पता होना आपको आवश्यक है, तो आइए उनको जान लेते हैं वो कौन सी खास चीजें हैं इस अभिक्रिया की। इस अभिक्रिया में हैलोजनीकरण व विकार्बोक्सिलीकरण दोनों साथ साथ होते हैं। बच्चों ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आप उदाहरण के रूप में देख सकते हैं, आपने सिल्वर एसीटेट लिया, क्लोरीन के साथ अभिक्रिया कराया था जिससे आपका क्लोरोमीथेन या मिथाइल क्लोराइड बना था और CO2 और AgCl बना था। तो आपको यहाँ पे पहला तथ्य है, पहला मुख्य बिंदु ये है कि इस अभिक्रिया में दो काम होते हैं। पहला तो यहाँ पे हैलोजनीकरण यानी हैलोजन जुड़ेगा और दूसरा होगा यहाँ पे कार्बोक्सिलिक अम्ल का निष्कासन। वी जहाँ पे लगा होता है उसका मतलब होता है बाहर निकलना। कौन बाहर निकलेगा? कार्बोक्सिलिक समूह। तो यहाँ पे देखिए कार्बोक्सिलिक समूह तो आपका ये है COO, तो ये COO जो है आपका CO2 बना के बाहर निकल जाता है और दूसरा यहाँ पे एक हैलोजन, जो भी आप ब्रोमीन या क्लोरीन ले रहे हैं उसमें से एक हैलोजन परमाणु यहाँ पे जुड़ जाता है। तो हैलोजन जुड़ा तो क्या कहेंगे, हैलोजनीकरण, और कार्बोक्सिलिक समूह यहाँ से CO2 बना के बाहर निकल गया है तो क्या हुआ है, विकार्बोक्सिलीकरण। तो आपने देखा कि जो आपकी बोरोडाईन हुनसडिकर अभिक्रिया है उसमें दो चीजें एक साथ होती हैं, एक तो आपका हैलोजन जुड़ जाता है और दूसरा आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है वो निष्कासित हो जाता है, बाहर निकल जाता है CO2 gas बना के। अब आप देखिए यहाँ पे आपका जो प्रारंभिक पदार्थ है, जो आपका सिल्वर लवण है, उसमें यहाँ पे आपको दो कार्बन दिखाई दे रहे होंगे, एक तो ये कार्बोक्सिलिक वाला, दूसरा ये वाला सी एस थ्री वाला। लेकिन जो आपका उत्पाद बना है उसमें केवल एक ही कार्बन है, कार्बोक्सिलिक समूह जो है वो CO2 बना के बाहर निकल गया है। तो यहाँ पे एक कार्बन कम है, एक कार्बन परमाणु कम बना है। क्लियर है, ये आपको प्रारंभ में बताया था। तो यहाँ पे जो भी एल्किल हैलाइड बनेगा वो एक परमाणु कम वाला बनेगा। ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ से कार्बोक्सिलिक समूह जो है वो CO2 बना के निकल जाता है, जिससे एक कार्बन उत्पाद के अंदर कम हो जाता है, जो आपको प्रारंभ में बताया भी था। चलिए फिर आगे लेते हैं अगला बिंदु। अगला बिंदु जो है वो भी आपको बताया था कि बच्चों आपको ध्यान रखना है, hunsdiecker अभिक्रिया में आपको हेलोजन जो यहाँ पे लेना है वो Cl2 या Br2 में दोनों में से ही कोई ले सकते हैं। इसके अलावा I2 या F2, iodine या फ्लोरीन यहाँ पे प्रयोग नहीं किया जा सकता है। यदि कार्बोक्सिलिक अम्ल लवण में तृतीयक एल्किल समूह उपस्थित है तो मुख्य उत्पाद एल्कीन होता है। पहले उदाहरण को स्पष्ट करते हैं, उसको देखिए। यहाँ पे आपने लिया हुआ है सिल्वर लवण, किसका? कार्बोक्सिलिक अम्ल का। तो बच्चों यहाँ पे इस लवण के अंदर देखिए क्या कहीं पर कोई तृतीयक परमाणु है, तो उत्तर है हाँ जी है। ये जो आप समूह देख रहे हैं ये हमारा तृतीयक एल्किल समूह कहलाता है। तो अगर आपके सिल्वर लवण में ये वाला समूह है और आप hunsdiecker अभिक्रिया के लिए जा रहे हैं तो वहां पे ब्रोमो या क्लोरोएल्केन नहीं बनेगा, वहां पे एल्कीन बनेगी। ध्यान से देखिए एल्कीन बनी है। जैसे आपने ऊपर ब्रोमो एल्केन या क्लोरो एल्केन बनाया था, ऐसे यहाँ पे कोई haloalkanes नहीं बना है, ब्रोमो एल्केन नहीं बना है। तो ऐसा कब होता है? जब आपके सिल्वर लवण में तृतीयक परमाणु होगा। ये क्वेश्चन डिफरेंट जो कंपटीशन है बच्चों, प्रतियोगिता होती है, जैसे आपका नीट का एग्जाम है, जेई का एग्जाम है, वहां पे ये क्वेश्चन बनता है। ध्यान रखिएगा, अगर ये अभिक्रिया आपको पहचान में आती है तो इससे नहीं बन पाएगा ब्रोमो एल्केन। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि यहाँ पे तृतीयक परमाणु है जिससे बनता है मुख्य उत्पाद हमारा एल्कीन। स्पष्ट है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अभिक्रिया में हैलाइड उत्पादन की दर। बच्चों ध्यान रखिएगा, इस अभिक्रिया में आपको पता है एल्किल हैलाइड या haloalkanes बनाए जाते हैं, तो जो सबसे ज्यादा haloalkanes या एल्किल हैलाइड बनता है वो होता है प्राथमिक। ये बहुत सरलता से बनता है, क्लियर है। दूसरा हमारा द्वितीयक होगा और सबसे दुर्बलता या बहुत कम बनता है हमारा तृतीयक एल्किल हैलाइड या टर्शियरी haloalkanes, भूलिएगा नहीं। आइए अब जानते हैं अभिक्रिया विधि के बारे में। बच्चों कैसे होती है हमारी hunsdiecker अभिक्रियाएं, तो आइए फिर देखते हैं। अभिक्रिया मुक्त मूलक मध्यवर्ती द्वारा पूर्ण होती है। बच्चों ध्यान रखिएगा, आप जानते हैं पहली वीडियो में आप देख चुके हैं कार्बनिक रसायन की, जिनको शंका हो वो वहां पे जाके अपना निराकरण कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। किसी भी कार्बनिक अभिक्रिया में बंध टूटते हैं, पहले बंध टूटते हैं और फिर नए बंध बनते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे बंध टूटने से अभिक्रिया के मध्य में जो अभिक्रिया मध्यवर्ती बनते हैं वो होते हैं मुक्त मूलक। तो मुक्त मूलक द्वारा hunsdiecker अभिक्रिया पूर्ण होती है। तो देखते हैं कैसे पूर्ण होती है जी।
यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमने लिया हुआ है कार्बोक्सिलिक अम्ल का सिल्वर लवण और इसकी अभिक्रिया हम लोग यहाँ बी आर टू से करा रहे हैं। मैंने बी are to को B R single bond B R करके लिख लिया है। यहाँ पे सी सी एल फोर आप जानते हैं विलायक है, तो अभिक्रिया में पहले ये वाला बंध टूटेगा, आप जानते हैं हमने आधा तीर दिखाया हुआ है, इसको बोलते हैं होमोलिटिक बंध विखंडन। यहाँ से मुक्त मूलक बनेंगे। साझिक इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे आप देख रहे हैं वो दो इलेक्ट्रॉन हैं। बंध टूटने के बाद दोनों बी आर परमाणु यहाँ से अलग हो जाएंगे, साथ में अपने साझे के इलेक्ट्रॉन भी लेके जाएंगे। एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाएगा, तो इससे यहाँ पे ब्रोमीन के दो मुक्त मूलक मिलेंगे। वो यहाँ पे Ag आयन के साथ में अभिक्रिया करेंगे, जिससे AgBr बन के बाहर निकल जाएगा। हमने माइनस दिखाया हुआ है, इसको यहाँ पे आप प्लस भी दिखा सकते हैं, एक ही बात है, चिंता मत कीजिएगा। और एक Br जो है वो O के साथ अभिक्रिया करके एक अस्थायी पदार्थ होता है जिसको बोलते हैं एसिल हाइपोब्रोमाइट, ये बनाता है। ये अस्थायी होता है बच्चों, जैसे ही बनता है तुरंत यहाँ पर ओ बी आर के बीच का मध्य एकल सहसंयोजी बंध होमोलिटिक बंध विखंडन के द्वारा टूट जाता है, जिससे आपको अगले नए मुक्त मूलक बनते हुए दिखाई देंगे। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ओ बी आर का बंध टूटा है, जिससे यहाँ पे दो मुक्त मूलक आपको दिखाई दे रहे हैं, एक ये वाला है और एक ये वाला है। क्लियर बच्चों? अब फिर से बंध टूटेगा ये आर और सी वाला, जिससे यहाँ से ये आप देखिए आर यानी एल्किल मुक्त मूलक मिला और ये यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर चला जाएगा। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन आपस में साझा करके बंध बना लेंगे, जिससे यहाँ बंद हो जाएगा आपका डबल द्विसहसंयोजक और ये बन जाएगा सी ओ टू। सी ओ टू आपको ऊपर दिखाया था, तो इस प्रकार यहाँ से ये मुक्त मूलक जो है अपने आप को बंद बना के सी ओ टू में परिवर्तित कर लेता है और बाहर निकल जाता है। अब बचा आपका एल्किल मुक्त मूलक और ब्रोमीन मुक्त मूलक, ये दोनों आपस में बंध बनाएंगे एकल सहसंयोजक, ये इलेक्ट्रॉन प्रयोग करके एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर एक ये दोनों साझा करते हैं और देखिए बन गया है आप ब्रोमोएल्केन या एल्किल ब्रोमाइड। अब यहाँ पे देखिए ऊपर इससे एक कार्बन कम हो गया है, क्योंकि ये वाला जो कार्बोक्सिलिक समूह है ये बाहर निकल चुका है, वी कार्बोक्सिलिकरण हुआ है, दूसरा यहाँ पे ब्रोमाइड लगा है, ब्रोमीन लगा है, तो हैलोजनीकरण भी हुआ है, जैसा आपको नोट में बताया था। तो एक कार्बन परमाणु कम है यहाँ पर इस बनने वाले एल्काइल हैलाइड में, ये याद रखिएगा।
और बच्चों अब इतना जानने के बाद, इतना पढ़ने के बाद अब समय आ गया है प्रैक्टिस कॉलम का कि चलिए एक उदाहरण और लेते हैं आपके लिए और देखते हैं कितने लोगों को आया है। तो बच्चों मैं यहाँ पे आपको एक इक्वेशन दे रहा हूँ, रासायनिक समीकरण दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको पहचानना है, बना के देखना है कि उत्पाद क्या होगा। चलिए मैं वेट कर रहा हूँ, आप वीडियो पॉज कीजिए, पेन उठाइए, कॉपी के ऊपर बना के दिखाइए कि उत्पाद क्या-क्या बनेंगे। तो काफ़ी लोगों ने बना लिया होगा। आप जानते हैं कि ये जो समूह है ये तो CO2 बना के बाहर निकल जाएगा, ये वाला Ag जो है यहाँ से एक Br को ले लेगा। तो देखिए क्या बनेगा, C S three C S two और यहाँ पे Br, ये बन गया आपका ब्रोमो एल्केन या ब्रोमो एथेन या इथेन भी बोल सकते हैं। साथ में क्या CO2 gas बाहर निकलेगी, है ना जी, और AgBr आपको मिलेगा। क्या ये आपको स्पष्ट है? तो बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से hunsdiecker अभिक्रिया का आप सरलता से प्रयोग कर सकते हैं अगर ये चीज़ें आपको आती हैं। तो जल्दी से मैं आपको रिवाइज करा देता हूं। बच्चों hunsdiecker अभिक्रिया के अंदर किसी भी कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण को ब्रोमीन या क्लोरीन के साथ में सूर्य के प्रकाश में या फिर सीधे गर्म करके haloalkanes में यानी क्लोरोएल्केन में या फिर ब्रोमोएल्केन में परिवर्तित किया जा सकता है। तो एक बात जान लीजिए कि आप ब्रोमो एल्केन अगर आपको बनाना है या फिर क्लोरो एल्केन आपको बनाना है तो उसी के लिए बनी है आपकी hunsdiecker अभिक्रिया। ये अभिक्रिया जो होती है ये मुक्त मूलक के द्वारा पूर्ण होती है। इसे बनने वाला जो अभिक्रिया मध्यवर्ती है वो मुक्त मूलक होता है। क्लियर है? यहाँ पे जो भी ब्रोमो एल्केन या क्लोरो एल्केन बनेगा उसके अंदर एक कार्बन हमेशा कम होगा, क्योंकि वो कार्बन जो है CO2 gas के बाहर निकलने से कम हुआ होता है। दूसरी चीज आपको ध्यान रखनी है कि hunsdiecker अभिक्रिया में दो चीजें एक साथ होती हैं, आपका हैलोजनीकरण और दूसरा विकार्बोक्सिलीकरण। तो उम्मीद है इस वीडियो के बाद इस अभिक्रिया में आपकी कोई शंका बाकी नहीं रहेगी। आप ध्यान से पढ़िए, वीडियो को एक बार फिर से देखिए, नोट कीजिए और अगर कोई और भी समस्या रहती है तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं।